आपने अपनी माँ को पनीर तैयार करते हुए ज़रूर देखा होगा। वह पहले दूध को उबालती हैं और फिर उसमें धीरे धीरे नींबू का रस या सिरका डालती हैं, जिससे कुछ ही मिनटों में दूध फट जाता है। इसके बाद वह इस फटे हुए दूध को एक पतले मलमल के कपड़े में डालती हैं और फिर उसे लटका देती हैं, है ना, ताकि सारा पानी उससे बाहर निकल जाए और अंत में दूध का ठोस भाग अलग हो जाता है, जिसे हम छेना या पनीर कहते हैं। अब क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपकी माँ मलमल के कपड़े का ही क्यों उपयोग करती हैं और किसी अन्य कपड़े जैसे आपकी यूनिफॉर्म के कपड़े या डेनिम का उपयोग क्यों नहीं करती? मुझे पता है कि यह थोड़ा अजीब सवाल है, लेकिन फिर भी मैं आपसे इसका जवाब चाहता हूँ। तो पहली बात यह है कि मलमल का कपड़ा अन्य कपड़ों की तुलना में बहुत पतला होता है और इसी कारण से इसमें से पानी आसानी से निकल सकता है, है ना? ठीक है, तो क्या इसका मतलब यह है कि हम कोई भी पतली चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे प्लास्टिक की पतली शीट जिसका उपयोग प्रायः भोज्य पदार्थों को ढकने के लिए किया जाता है, क्या हम इसका उपयोग कर सकते हैं? इसका उत्तर है नहीं, क्योंकि प्लास्टिक की सीट से उसे काटे या फाड़े बिना कुछ भी आर पार नहीं जा सकता है। इसका मतलब हमें कोई ऐसी चीज़ चाहिए जो पारगम्य हो, जिसके आर पार पानी आसानी से निकल जाए। और यही कारण है कि पनीर बनाने के लिए मलमल के कपड़े का उपयोग किया जाता है, क्योंकि यह पतला होने के साथ ही पारगम्य भी होता है, इससे पानी आसानी से निकल सकता है। पनीर बनाने के इस पूरे तरीके का उदाहरण देकर मैं आपको बस यह समझाना चाहता हूँ कि यदि हमें किसी द्रव पदार्थ को किसी सतह के आर पार गुजारना है तो इसके लिए सबसे अच्छी सतह वह होगी जो पतली और छिद्रयुक्त हो, यानी पारगम्य हो, जिससे कुछ भी आसानी से गुजर सके। अब मैं चाहता हूं कि आप इस समझ के आधार पर जैविक झिल्लियों यानी बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन की क्रियाविधि को समझने का प्रयास करें, जो कि पौधों और विभिन्न जीवों के शरीर में मौजूद होती हैं और इनके जरिए किसी न किसी चीज़ का आदान प्रदान होता है, चाहे वह गैसें हों, पोषक तत्व हों या कोई द्रव। इन झिल्लियों से कुछ ना कुछ अंदर जाता है या बाहर आता है और इसके लिए इन झिल्लियों का पतला और पारगम्य होना आवश्यक है। इसलिए इन्हें बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन या जैविक झिल्ली कहा जाता है। इस तरह की झिल्लियों का एक उदाहरण पौधों की जड़ों में मिलने वाले मूल रोम हैं, जिनसे पौधे पानी और खनिज पदार्थों को अवशोषित करते हैं। इसी तरह हम अपने पाचन तंत्र का उदाहरण ले सकते हैं, जिसमें छोटी आंत के भीतर एक बहुत पतली परत होती है, जिससे पोषक तत्व हमारी रक्त वाहिकाओं में अवशोषित होते हैं। इसका एक अन्य उदाहरण हमारे फेफड़े हैं, जिनके भीतर Alveoli या कूपिकाओं की दीवारें गैसों के लिए पारगम्य होती हैं, जिसके कारण इनसे गैसों का आदान प्रदान होता है और हम ऑक्सीजन ले पाते हैं तथा कार्बन डाइऑक्साइड को वायुमंडल में छोड़ पाते हैं।
इस वीडियो में हम एल्वियोलर मेम्ब्रेन यानी कूपिकाओं की झिल्ली के बारे में समझेंगे और यह जानेंगे कि हर बार जब हम सांस लेते हैं तब ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को इन झिल्लियों की कितनी परतों को पार करना पड़ता है। तो यह एक कूपिका को दर्शाने वाला चित्र है। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह कोशिकाओं की केवल एक परत से बनी संरचना होती है और ये विशिष्ट कोशिकाएं हैं जिन्हें स्क्वैमस सेल या शल्की कोशिकाएं कहा जाता है। इन्हें शल्की कोशिकाएं इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये कोशिकाएं मछलियों के शल्कों की तरह बिल्कुल चपटी होती हैं और इन कोशिकाओं से बनी झिल्ली को स्क्वैमस एपिथेलियम या शल्की उपकला झिल्ली कहा जाता है। अब यह शल्की उपकला झिल्ली इतनी अधिक पतली और सपाट होती है कि यह अकेले अपनी संरचना को नहीं बनाए रख सकती, इसलिए इसे अपनी संरचना को बनाए रखने के लिए किसी ऐसी चीज़ की ज़रूरत होती है जो इसकी संरचना को सहारा दे सके और इसकी संरचना को सहारा देने का कार्य इस शल्की उपकला झिल्ली के चारों ओर मौजूद यह एक अन्य झिल्ली करती है जिसे बेसमेंट मेम्ब्रेन या आधार झिल्ली कहा जाता है। ध्यान रखें कि यह आधार झिल्ली कोई कोशिकीय संरचना नहीं होती है, यह कोशिकाओं से नहीं बनी होती है, बल्कि यह केवल बाह्य कोशिकीय संरचना होती है जो कि कूपिकाओं को सहारा प्रदान करती है। इस प्रकार शल्की कोशिकाओं की परत और आधार झिल्ली ये दोनों मिलकर एक बहुत पतली परत बनाते हैं जिससे वायु आसानी से गुजर सकती है। अब जब वायु कूपिका में प्रवेश करती है, जैसे मान लीजिए कि ऑक्सीजन कूपिका में प्रवेश करती है, तब वह शल्की कोशिकाओं और आधार झिल्ली से बनी इस परत से होकर गुजरती है। इसके बाद इसे हमारे रक्त में प्रवेश करना होता है और इसके लिए सबसे अच्छी स्थिति तब होगी जब हमारी रक्त वाहिकाएं कूपिका की भित्ति के बिल्कुल निकट हों। जैसे इस चित्र में आप देख सकते हैं कि किस प्रकार कूपिकाओं के चारों ओर रक्त वाहिकाओं का घना जाल बना है। तो चलिए इन रक्त वाहिकाओं को यहाँ भी बना लेते हैं। अब यहाँ भी वायु को इन रक्त वाहिकाओं की दीवारों से गुजरने के लिए इन दीवारों को भी अत्यधिक पतला और वायु के लिए पारगम्य होना चाहिए, है ना। और इसके लिए इन रक्त वाहिकाओं की दीवारें या झिल्ली भी शल्की कोशिकाओं से बनी होती हैं, लेकिन इस मामले में इन्हें शल्की एपिथेलियम नहीं बल्कि शल्की एंडोथीलियम या शल्की अंतः स्तर कहते हैं। लेकिन ऐसा क्यों है, इनके नाम में यह अंतर क्यों है? यानी कूपिकाओं और रक्त वाहिकाओं इन दोनों की दीवारें शल्की कोशिकाओं से बनी होती हैं, लेकिन दोनों के नाम में अंतर क्यों है?
तो यहाँ थीलियम या आस्तर का मतलब होता है शरीर के ऊतकों की परत, और शरीर के वे ऊतक जो हमारे शरीर के उन मार्गों के आस्तर का निर्माण करते हैं जो सीधे बाह्य पर्यावरण के संपर्क में होते हैं, जैसे श्वसन तंत्र या पाचन तंत्र। शरीर के ऐसे ऊतकों को एपिथेलियम या उपकला कहा जाता है। लेकिन शरीर के वे ऊतक जो हमारे शरीर के उन मार्गों के आस्तर का निर्माण करते हैं जो पूरी तरह से बंद होते हैं, जैसे रक्त परिसंचरण तंत्र, शरीर के ऐसे ऊतकों को एंडोथीलियम या अंतः स्तर कहा जाता है। अब यहाँ मैं इन दोनों नामों पर इसलिए जोर दे रहा हूँ क्योंकि ये परीक्षा में प्रायः बहुविकल्पीय प्रश्नों में पूछे जाते हैं और विद्यार्थी अक्सर इन नामों को लेकर भ्रमित रहते हैं। इसलिए हमेशा याद रखें कि एंडोथीलियम का मतलब आंतरिक या भीतरी आस्तर का निर्माण करने वाले ऊतक होते हैं। ये हमेशा किसी ऐसे मार्ग के आस्तर का निर्माण करते हैं जो भीतर की ओर है, जो बंद है। ठीक है, अब आपको याद होगा कि हमने वीडियो के आरंभ में बताया था कि कूपिकाओं की शल्की कोशिकाओं को अपनी संरचना को बनाए रखने के लिए सहारे की आवश्यकता होती है और इनकी संरचना को सहारा देने का कार्य बेसमेंट मेम्ब्रेन या आधार झिल्ली के द्वारा किया जाता है। ठीक इसी प्रकार रक्त वाहिकाओं की शल्की कोशिकाओं को भी अपनी संरचना को बनाए रखने के लिए आधार झिल्ली के सहारे की आवश्यकता होती है। इस प्रकार श्वसन के दौरान ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को इन तीन परतों से होकर गुजरना होता है। हम जब सांस लेते हैं तब वायुमंडल से कूपिकाओं में जो वायु आती है उसमें मौजूद ऑक्सीजन सबसे पहले कूपिकाओं की शल्की एपिथेलियम से होकर गुजरती है, इसके बाद वह आधार झिल्ली से होकर गुजरती है और अंत में वह रक्त वाहिकाओं की शल्की एंडोथीलियम को पार करके रक्त में घुल जाती है। इसी प्रकार रक्त से कार्बन डाइऑक्साइड भी इन तीन परतों को पार करके कूपिकाओं में आ जाती है, जहां से उसे सांस छोड़ने के दौरान शरीर से बाहर कर दिया जाता है। अब इन तीन परतों से बनी संरचना को डिफ्यूजन मेम्ब्रेन या विसरण झिल्ली कहा जाता है और इस विसरण झिल्ली की मोटाई लगभग 400 माइक्रोमीटर होती है, यानी यह एक मिलीमीटर से भी कम मोटी होती है। इस प्रकार यह विसरण झिल्ली ही वह संरचना या स्थान होती है जिससे होकर हमारे फेफड़ों की कूपिकाओं में गैसीय विनिमय होता है।